Good morning children, now we read chapter 11, the donkey, new words and their meaning, new words and their meaning, new words, और उसके जो meaning है वो पढ़ेंगे हम, लेकिन मैंने अभी इसको पहले वीडियो में आपको बताया था कि new words हम अलग लिखेंगे, फिर next page पे हमें क्या करना है, फिर से वही words लिखकर उसका meaning लिखना है, जिसे अब हम इसका meaning पढ़ेंगे, करते हैं हम किसी पे, हे, हे means होता है सुखी घास, कौन, कौन means होता है पौधो के बीज, पौधो के बीज, पौनी, पौनी means क्या होता है, एक प्रकार का घोडा, ये एक प्रकार का घोडा होता है जो छोटा होता है वो, L E N T Lant Lant means होता है किराय पर देना Higher Higher means क्या होता है Higher means भी होता है किराय पर देना इसका means भी होता है किराय पर देना पर Higher means यह होता है थोड़ी दिर के लिए देना Meyer Meyer means क्या होता है कीचर Ride Ride means होता है घोड़े की सवारी यह हम किसी भी चीज की सवारी करते हैं, उसे बोलते हैं, राइट, वेप्ट, वेप्ट मीन्स होता है, गोड़े से मारना, लेस्ट, लेस्ट मीन्स होता है, रस्ती से मारा,